How important है कि कैसे करें, ये इंपॉर्टेंट है, ये सबसे पहले वाई इंपॉर्टेंट है, क्यों करें इस काम के लिए, क्यों टारगेट करें। My friend, बहुत सारे लोगों को एक ही सवाल रहता है, सर how कैसे करें, कैसे करें। अरे मेरे दोस्त, हाउ को छोड़ वाई के पीछे दौड़, रीजन तलाश, कारण तलाश कि क्या कारण है ऐसा जिसके कारण मैं टारगेट करूं, क्या मिलेगा मुझे टारगेट करने से। अगर आपको ये पता नहीं है तो आप कभी टारगेट नहीं जीत पाएंगे, विश्वास रखना। तो अपने भाई को स्ट्रॉन्ग कीजिए कि कुछ भी हो जाए, मुझे किसी भी कंडीशन में, किसी भी हाल में, मैं इस बार तो इंग्लैंड भाई जा रहा हूं। आज से पहले मैंने कितने कमिटमेंट किए, कितने संकल्प लिए, कितना डेडिकेशन रहा, ये फर्क नहीं पड़ता, डज not matter. लेकिन मुझे कुछ भी हो जाए, इस बार मेरा रीजन स्पष्ट है, मुझे हर हाल में, हर कंडीशन में, मुझे इस बार तो भाई साहब इंग्लैंड जाना ही जाना है। इसके लिए मैं कितनी मेहनत करूं, कितना प्रयास करूं, कितना दम लगा लूं, लेकिन मैं इंग्लैंड तो जरूर जाकर रहूंगा। तो दोस्त, अपने भाई को मजबूत कीजिए, पूछिए अपने आप से, सवाल करिए, पूछिए अपने आप से कि मैं इंग्लैंड का टारगेट क्यों करूं, क्यों करूं, मैं सुबह को फील्ड में क्यों जल्दी उठूं, मैं सुबह उठकर मीटिंग में क्यों अटेंड करूं, मैं क्यों प्लान फॉलोअप करूं, मैं क्यों दिन रात भागूं, मैं क्यों मेहनत करूं, मैं क्यों क्यों टीम को सिखाऊं, क्या जरूरत पड़ रही है मुझे बताइए आप मेरे को। तो भाई ये अपना क्यों आपको तलाशना पड़ेगा। आज भी अगर आपका फोकस टारगेट पर नहीं है तो ध्यान रखने बात के लिए अभी हमारा क्यों स्ट्रांग नहीं है। और ध्यान रखना, अगर जिस दिन आपका जिस दिन आपका क्यों वाई स्पष्ट हो जाता है कि मैं इस टारगेट को मुझे क्यों करना है, इसलिए करना है, इसलिए करना है, इसलिए करना है, उस दिन आपका 99% चीजों से दिमाग हट करके केवल 1% दिमाग लग जाता है, वो आपका पूरा पूरा का पूरा एक चीज पर दिमाग लग जाता है, वो आपका टारगेट। टारगेट करना है, कुछ भी करना पड़ा उसके लिए मुझे, मैं कितना भी दम लगाना पड़ा, कितनी मेहनत करनी पड़े, मैं हर हाल में टारगेट कर रहूंगा। My dear friend, ध्यान रखने बात के लिए आपको कितना मोटिवेट किया जाए, कितना भी रात दिन आपको कुछ भी किया जाए, कितनी भी आपको फोर्स किया जाए, अगर आप टारगेट कभी नहीं कर पाएंगे अगर आपका my dear friend ध्यान रखने बात के लिए अगर आपका रीजन स्पष्ट नहीं है। क्यों टैलेंट मैटर नहीं करता, ध्यान रखने बात के लिए रीजन मैटर करता है कि आप क्यों जीतना चाहते हैं। टैलेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है किसी भी टारगेट के लिए। सबसे महत्वपूर्ण चीज, सबसे पहली चीज अगर कोई है तो वह आपका रीजन, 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 क्यों मुझे टारगेट करना है, ये आपका रीजन स्पष्ट होना बहुत जरूरी है my dear friend. और ध्यान रखना, कई लोग मैं देखता हूं मीटिंग में ऐसा चीर देंगे, फाड़ देंगे, अब तो हर हाल लट्ठ टारगेट फाइट कर देंगे, लेकिन दो घंटे के बाद, चार घंटे के बाद वो सारा का सारा मोटिवेशन समाप्त हो जाता है। दोस्त, अगर इसमें आपको टारगेट जीतना है, आपका रीजन स्पष्ट है, तो आपको परमानेंट मोटिवेशन की आवश्यकता होती है। और परमानेंट मोटिवेशन दोस्तों क्या होता है, दो तरीके के मोटिवेशन होते हैं, ध्यान रखने बात के लिए। कितने तरीके होते हैं? दो तरीके के मोटिवेशन होते हैं, एक होता है आंतरिक मोटिवेशन, एक होता है बाह्य मोटिवेशन। सबसे महत्वपूर्ण चीज बता रहा हूं, आंतरिक मोटिवेशन क्या है और बाह्य मोटिवेशन क्या है। दोस्तों बाह्य मोटिवेशन पर बात करता हूं। बाह्य मोटिवेशन मतलब यह है कि अभी आप मीटिंग में आए, आपने किसी अपलाइन से बात करी, या कोई आपने वीडियोस को देखा, आप में तुरंत मोटिवेशन आ गया, बोले कुछ भी हो जाए अब तो मैं डायमंड जाकर रहूंगा, अब तो मैं टारगेट फाइट करके रहूंगा, अब तो मुझे कुछ भी करना पड़े, अब तो मैं हर हाल में इंग्लैंड जाऊंगा। तो ये जब आप एक गाना गाना शुरू कर देते हैं थोड़ी देर मीटिंग, किसी मीटिंग के बाद में, किसी ट्रेनिंग के बाद में, तो समझ लें आपका बाह्य मोटिवेशन है। और दोस्तों टेम्परेरी है, ये कुछ देर बाद गायब हो जाएगा।
ये परमानेंट नहीं है, ये टेम्परेरी है। इसके लिए अगर आपको परमानेंट और टारगेट के लिए डायमंड बनने के लिए क्या चाहिए, आपको परमानेंट रेगुलर मोटिवेशन चाहिए। रेगुलर मोटिवेशन कहां से आएगा? वो आपका होता आंतरिक मोटिवेशन। जब अंदर से फीलिंग आती कुछ भी हो जाए भाई, अगर safe shop में आया हूं तो बड़ा कर कर रहूंगा, अगर इस बार टारगेट कंपनी दिया है तो मैं जीत कर रहूंगा, कुछ भी करना पड़े, कितना भी दम लगाना पड़े, कितनी मेहनत करनी पड़े, सारी चीजों को छोड़ करके चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े, मैं हर हाल में, हर काल में, हर कंडीशन में मैं टारगेट जीत कर रहूंगा, मतलब जीत कर रहूंगा। ये आपका आंतरिक मोटिवेशन है। और दोस्त, ये आंतरिक मोटिवेशन कभी ठंडा नहीं होता, कभी खत्म नहीं होता, ये हर समय, हर पल, हर क्षण आपके साथ लगा रहता, ध्यान रखने बात के लिए। इसलिए आज ध्यान रखना, दिमाग में बैठा लेना, अगर आपका हर बार मोटिवेशन डाउन होता है, आपका हर बार टारगेट पर से फोकस हटता है, आपका बार बार आप डिमोटिवेट होते हैं, इसका मतलब दोस्तों आपके पास में परमानेंट वाला मोटिवेशन नहीं है। और परमानेंट वाला मोटिवेशन इसलिए नहीं है क्योंकि अभी आपका रीजन स्पष्ट नहीं है कि मैं टारगेट, मैं इंग्लैंड क्यों जाऊं, मैं कंपनी में डायमंड क्यों बनूं, मैं परमिट चेक क्यों बनाऊं, मैं फील्ड में क्यों जाऊं, क्योंकि दोस्त आपके पास में परमानेंट मोटिवेशन नहीं है। इसलिए आज ध्यान रख लेना इस बात के लिए, मोटिवेशन जरूरत पड़ती है हर पल हर क्षण। ये सिर्फ ऐसे ईंधन की तरह कार्य करता है। अगर हम मोटिवेट हैं, अगर हमारा सपने स्पष्ट है, क्लियर है, कुछ भी हो जाए हमें, हम सात बजे पैनल स्टार्ट कर देते हैं। महागुरु जी क्यों कर देते हैं? क्योंकि रीजन स्पष्ट है कि इस बार team of champion number, number one बनाना है, इस बार सबसे ज्यादा टारगेट कराने हैं, इस बार मेरा एक ही मिशन है, कुछ भी हो जाए कैसे भी करके हमें टीम को आगे लेकर जाना है। ये मिशन लोगों को आगे प्रेरित करता है। तो क्या मिशन है? मैं शुरुआत में आपसे बोली थी कि तो भाई खुद का अपने एक मिशन बना लेना या फिर किसी के मिशन में शामिल हो जाना, ये आपका आंतरिक मोटिवेशन है। इसलिए जरूरत पड़ेगी, ध्यान रखना हर पल हर क्षण। अगर आपको कभी भी आप मोटिवेट कर रहा हो कोई इंसान, गुब्बारे तरह हवा भर रहे तो फूल रहा है, और हवा नहीं भरे तो नहीं फूल रहा वो। इसलिए ध्यान रखना, गुब्बारे मत बनो, गुब्बारे मत बनो, आंतरिक मोटिवेशन, सेल्फ मोटिवेट होने वाले बनो, सेल्फ स्टार्टेड पर्सन बनिए। अपने ने फोन कर, सर किधर जा रहे हो? हाँ सर जा रहा हूँ, जा रहा हूँ। कितना बिजनेस वाली भेजोगे? हाँ सर चार सौ, चार सौ, पांच सौ, है नहीं? बस फिर थोड़ी देर खत्म। कॉल आ रहा, कर रहा हूँ प्रयास। अरे भाई साहब, साला अपलाइन का फोन आने से मोटिवेशन आता है, तो ध्यान रखना वो अपलाइन का मोटिवेशन आपका नहीं है, वो परमानेंट नहीं भाई साहब, वो टेम्परेरी है, खत्म हो जाए दो घंटे बाद। दो लोगों ने ना कर दिया खत्म हो जाएगा, चार लोगों ने मना कर दिया खत्म हो जाएगा। इसलिए जरूरत किसकी? आंतरिक मोटिवेशन की। अरे अपलाइन कॉल करे ना करे, अपलाइन बोले ना बोले, टारगेट करना तेरे को, खुद का अपना गोल होना चाहिए। कुछ भी करना पड़ा मुझे, लेकिन मैं हर हाल में अपना टारगेट जीत करूंगा। एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहता हूं दोस्तों। माहौल हर बार हमको कहानी सुनाते हैं खरगोश के कुत्ते की। आप देखिए, ये talent not required for success, सफलता के लिए टैलेंट की आवश्यकता नहीं होती दोस्त, रीजन की आवश्यकता होती है। टैलेंट मैटर नहीं करता, रीजन मैटर करता है माय डियर फ्रेंड, रीजन। सफलता क्यों चाहिए आपको?
कब चाहिए और कौन सी चाहिए, ये मैटर करता दोस्त। तो एक बहुत छोटी सी कहानी सुनाता हूं कि ये मत सोचिए आप अभी जुड़े हैं या बहुत पुराने लीडर हैं या आपका कोई लेवल है या आपका कोई लेवल नहीं है, आप कम पढ़ लिखे ज्यादा पढ़ लिखे, ये मैटर नहीं करेगा माय फ्रेंड। एक छोटी सी कहानी के माध्यम से आप सुनाता हूं आपको। एक बार एक खरगोश और कुत्ता, एक बार एक कुत्ते को बहुत तेज भूख लगी हुई थी और उसने खरगोश को ढूंढ लिया, खरगोश को देख लिया, और जैसे ही खरगोश को कुत्ते ने देखा, वो कुत्ता खरगोश के पीछे पीछे लगा था, दौड़ रहा दौड़ रहा दौड़ रहा दौड़ रहा, खरगोश आगे आगे कुत्ता पीछे पीछे, खरगोश आगे आगे कुत्ता पीछे पीछे, दौड़ते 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 बहुत देर हो गई माय फ्रेंड, और खरगोश जाकर के एक बिल में घुस गया। कहाँ जा घुस गया? एक बिल में जाकर घुस जाता है। और बिल में घुसने के बाद में खरगोश बेचारा वो पूरा हाँफ रहा था, मतलब परेशान हो, भाग, वो सॉरी कुत्ता भागता भागता परेशान हो गया, लेकिन खरगोश साथ नहीं आया। जब बहुत देर तक कुत्ता को थोड़ा होश आया, सांस लिया, और कुत्ते ने बोला, बोले खरगोश भाई, बोले हाँ, बोले भाई तू मेरे को एक बात बता दे, तू मेरे को एक बात बता दे कि तुझसे मैं उम्र में बड़ा हूँ, तुझसे हाइट में बड़ा हूँ, तुझसे साइज में बड़ा हूँ, बावजूद उसके फिर भी मैं तेरे को पकड़ नहीं पाया, ऐसा क्या कारण था? तो भाई साहब खरगोश भाई साहब ने बोला, बोले भाई कुत्ते भैया बात तो तुम्हारी अच्छी है, लेकिन मैं आपको एक चीज बोलना चाहता हूं कि आप जो दौड़ रहे थे अपने लंच के लिए दौड़ रहे थे, और मैं जो दौड़ रहा था वो लाइफ के लिए दौड़ रहा था। अगर मैं आपको लंच के रूप में नहीं मिला तो आप दोबारा कहीं जा सकते हो, अगर अगर मेरी लाइफ नहीं बचती तो मैं दोबारा कहां से लेता। इसलिए मैं अपनी लाइफ के लिए दौड़ रहा था और आप अपने लंच के लिए दौड़ रहे थे। तो आप रीजन तलाशी मेरे दोस्तों कि आप इस बिजनेस को किस मकसद से, किस पर्पस से कर रहे हो आप, तभी आपके अंदर अंडर मोटिवेशन आएगा। अगर आपका पर्पज स्पष्ट नहीं है, क्लियर नहीं है, तो दोस्तों आप कोई बड़ा काम नहीं कर पाएंगे। तो मैं आशा करता हूं कि आप अच्छे से इस मोटिवेशन को समझ चुके होंगे कि आज के बाद कभी किसी अपलाइन कॉल की आवश्यकता नहीं पड़ेगी कि जाइए टाइगर फील्ड में जाइए, जाइए टाइगर आप टारगेट फाइट कीजिए, जाइए टाइगर आप जो इस बार लंदन घूम कर आइए, इंग्लैंड घूम कर आइए, कभी जरूरत नहीं पड़े। क्यों? मेरा रीजन स्पष्ट है, मुझे कुछ भी करना पड़े इस बात के लिए। मैं हर हाल में हर कंडीशन में एक हजार परसेंट लट।